हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आप सब के लिए लेके आए हूं बहुती चटपटी और कुरकुरिय से नास्ता जो की यह कटलेट आप अगर एक बार बना के खाएंगे ना तो आपको हड़े एक बार यही बना के खाने का मनु करेगा अप इसको देख सकते हैं कितना अच्छा ल करना है बस नॉर्मल करना है और में घ्यास का फ्लेम भी हमें ज्यादा हाई नहीं रखना है मेडियम ही रखना है और इसको हमें ड्राय रोस्ट कर लेना ज्यादा इसको नहीं भूनना है बस थोड़ा सा ही इसको हमें भूनना है ताकि जब हम इसका पॉडर बनाए तो यह अ थोड़ा सा और हमें इसे भून लेना बस ये रेडी हो जाएगा तो फ्रेंट्स ये रेडी हो चुका है इसे ज्यादा इसे हमें नहीं भूनना है तो हम पहले इसको थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं उसके बाद इसका पॉडर बनाएंगे यहां पर मैं ले रही हूं दो उब मैं इसको मैस कर लें तो मैं सबसे पहला है भी एंगे हमें मैस काट ले ना है और इसके पारी मिर्चराज छोड़ा है हमें मिर्च मेरे हारी मिर्च मैं इसमें 5-15 क्यात्य अच्छा खाना पसंद करते हैं उसके बाद मैं यहां पे धेर सारा धनिया पता ले रहे हो इसे इसका लुक भी आचा आता है और उसके बाद मैं इसमें डालूंगी टेस्ट अनुसार नमक थोड़ा समझी हमें डल्ला आफि काजमी निगे इसके लड़ा फि pant shut कैली मिर्च पॉड़र कैसे अब हमें इसका बाधि हमें दाला है खृष्प लाल मिर्च, चिली फिलक्स तेस्ट बहुता लगता आवर्ट रिष छाइदा में इसको मिक्स कर लेंगे तो पहले हम इसको mix कर लेते हैं तो हमने इसको mix कर दिया है अब हम इस पहले साइड में रहेंगगे एक mix Keyश में हमें लेना है ये साबुद दाना जो है ये ठंड़ा हो चुका है इसको हूं अच्मặt से पीछ की एक powder हमें इसको पहले बना लेंगे पहले इसका पॉडर बना लेते हैं कि अब देख सकते हैं, तो और इसको लेना है और इसमें अधे पॉडर पीसके रखा था उसको घुण दाल कीफ एक बार में जादा नहीं गार में टाला में एक बार मिरे लिगाए और उसके बाद इसको तो सेम तरीके से हमें इसमें मिक्स आप देख सकते हैं ये एक टौ के फोमें आचुका है हमने अच्छे GAOatoire आटे के जरे गुत लिया है तो अब हमें क्या करना है इसको झोटा झोटा पौर्शन लेना है अब झोटा अपने हिसाब से कर सकते हो और इस तरेके कुई नहीं से हमें इसको दे सकते हैं हाद होर थोरा सा हमें इस तरीके से चिप्ता कर देना है ता देख सकते हैं मेरेह पार कुराफेत नो वें आगए उल्य गूंकते हैं आगा से लिधाने कंबले सबसूंड़ और सब्सक्राइब शागर करना है तो आगे में नहीं इनुट भशागर क्या कम सुख से मुश्मूंड nosotros यह और भी क्रिश्पी खाने में लगे तो मेरे पास सेम तरीके में लppings से पहले अब क्या करना है मेरा तेल गरम हो चुका है, यह अब क्या करेंगे एक ग attention कर दिए और डाल देना हैं अ कि में एकदम हाई भी त्यल नहीं रखना चाहिए और एक दम भी नहीं और एक बार में इसमें जितना आए उतना ही डालिया ज्यादा नही भर देजिए नहीं तौब अपसमें चिपक के टूट जाएंगे अध्यार इसके फ्लिम हमें मेडियम ही रखना है ज्यादा है नहीं रखना नहीं तो कंसे रहें आगा uniforms लोले जाएंगे अन्दर से कचा रहें जाएंगे इतना अच्छा देखने में लग रहा है तो मेरे पात जितना है सब को मैं सेम तरीके से बना लूँगी और इसको आप एक वार जरूर बना के खाईए और मुझे भी पताईए कि यह रेसिपी आपको कैसी लगी ताकि मैं आपके लिए इसे भी अच्छी रेसिपी लेके आओं अगले वीडियो में इसे भी अच्छी रेसिपी लेके और अगर मेरी यह वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक सब्स्त्राइब भी जरूर कर दीजिए अगा तू तब तक के लिए बाई